हेलो व्यूवर्स, जब कभी आपको कोई सीधा मना या नो करता है किसी भी चीज़ के लिए तो आपको बुरा लगता है। इसी तरह जब आप किसी को सीधा नो कहते हैं तो उसको भी बुरा लगता है। आज हम आपको Phrases of saying no बताएंगे, जो कि आज का टॉपिक है। फ्रेजेस का मतलब होता है वाक्यांश। जब आप इंग्लिश में बात करेंगे किसी से और आपको नो बोलना है तो नो की जगह पर आप इन सेंटेंस या वर्ड का उपयोग करेंगे तो आपकी इंग्लिश काफ़ी इंप्रेसिव लगेगी। तो आप जानना चाहते हैं वर्ड्स तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पहला है नोप। नोप काफ़ी ट्रेंडिंग इंप्रेसिव इंग्लिश का वर्ड है। आजकल ट्रेंड में नोप का यूज़ बहुत ज़्यादा होता है, जो कि इंग्लिश को काफ़ी इंप्रेसिव बनाता है। दूसरा है I am already booked. जब आपको कोई अपने साथ आने के ऑफर देता है लेकिन आप पहले से ही किसी और के साथ हैं तो आप कह सकते हैं I am already booked. No की जगह I am already booked, मैं पहले से ही बुक हूँ। That's not going to work for me. जब आपको कोई एडवाइस देता है कि ऐसा कर लो या कुछ भी जो कि आपके काम नहीं आने वाली, तब आप नो की जगह कह सकते हैं that's not going to work for me. फिर है sounds fun but I am not available. ऐसा तब है जब आपको कोई चिल या पार्टी पे बुलाए लेकिन आपको मना करना है कि आप नहीं आ सकते, तो आप कहेंगे sounds fun but I am not available, मज़ेदार लगता है लेकिन मैं उपलब्ध नहीं। I want to but I am unable to, मैं करना चाहता हूँ लेकिन मैं असमर्थ हूँ। जब आप कोई चीज़ करना चाहते हैं लेकिन आपको मना करना है, आप नहीं कर पाते हैं, तो I want to but I am unable to. फिर इसी से मिलता जुलता है कि I just don't have that to give right now, मेरे पास अभी ऐसा करने के लिए नहीं है, मतलब राइट now आप नहीं करना चाहते वो चीज़, तो आप नो की जगह कह सकते हैं I just don't have that to give right now. अब I am not able to commit to that right now, मैं अभी उसके लिए प्रतिबद्ध नहीं हूँ, अभी आप कमिट नहीं कर सकते हैं, तो आप ना कहना चाहते हैं तो ना की जगह आप या नो की जगह आप कहेंगे I am not able to commit to that right now. एक और है it is not a good idea for me. अब आपको कोई आइडिया दे रहा है, विचार दे रहा है, लेकिन आपके लिए वो अच्छा नहीं है, आप नहीं ले सकते वो आइडिया, तो आप नो कहेंगे तो उसको भी बेकार लगेगा कि आपने उसके आइडिया को मना कर दिया है। तो आप इस तरीके से कह सकते हैं it is not a good idea for me. अब apologies but I can't make it. जब आपसे कोई एक्सपेक्टेशन रखता है लेकिन आप वो चीज़ नहीं कर सकते तो आप डायरेक्टली नो कहेंगे तो उसको बुरा लगेगा, तो आप ये कह सकते हैं apologies but I can't make it. फिर I can't take on any more responsibility. जब कोई बोले कि यार तुम्हें ये सब देखना है, ये तुम्हारी जिम्मेदारी है, तब आप उसे नो कहना चाहते हैं क्योंकि आप नहीं ले सकते वो रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो आप सीधा नो कहेंगे तो अच्छा नहीं है, तो आप कह सकते हैं I can't take on any more responsibility. अब my body says yes but my heart says no.
अब आपका दिल मना कर रहा है लेकिन आपकी बॉडी, आप नो कह सकते हैं, ऐसे कहेंगे my body says yes but my heart says no, ताकि उनको भी बुरा ना लगे और आपकी इंग्लिश काफ़ी इंप्रेसिव बन जाए। लास्ट टाइम may be another time, शायद कभी और, इसका मतलब होता है। तो अभी आप मना करना चाहते हैं लेकिन आप उसे ये कह रहे हैं कि फिर कभी कर सकते हैं, तो आप कहेंगे maybe another time, direct no की जगह मे बी अनदर टाइम। तो ये थे कुछ सेंटेंसेस और वर्ड्स जिसे आप नो की जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। Phrases of saying no है ये, इन्हें आप यूज़ करेंगे नो की जगह आपकी इंग्लिश काफ़ी इंप्रेसिव होगी। सामने वाला जो आपकी इंग्लिश सुनेगा उसे आपकी इंग्लिश में क्वालिटी दिखेगी, तो वो भी आपसे पूछेगा कि आपने ये कहाँ से सीखा है और आपसे एडवाइस लेगा। तो आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल kids english guru को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले। ऐसे ही नई वीडियोस के साथ जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए thank you, good bye, visit again.